हेले स्टुडेंट कैसे हैं आप सब एक बार पुना आप सभी का आपके अपने चैनल स्यू कोचिंग क्लासस पर स्वगत है और आज के इस वीडियो में कुछ ऐसर टिप्स बताने वाला हूं जिस टिप्स के माध्यम से आप अगस्त से भी पढ़ाई करके 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं यदि अभी तक आपने नहीं पढ़ा है कोई दिकतने स्टुडेंट अभी से आप पढ़ना सुरू कर दें डेफनेट है 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं बस आप जिन जिन मैं स्टेप को बताने वाला हूं इन उन स्टेपों को अच्छे से फालो करें तो चलिए वीडियो को आपको फालो करना है ठीक है तो सबसे पहले आपको एक टार्गेट बनाया ध्यान दीजिएगा आप जो मैं आपको कह रहा हूं यह आपके बहुत ही हैलफुल होगा बिलकुल आप इन बातों को ध्यान रखें तो सबसे पहले आपको टार्गेट यानि लक्ष है मतला बनाना है कि आपको कितना score करना है 90% लाना है या 95% लाना या 80% लाना है तो आपका सबसे बड़ा I am होता है है ना goal होता है statement होता है कि हमको ये करना है अब ये आप सोचो कि मुझे 12 में pass out होना है तो ये कभी नहीं कर सकते हो आप अपने अंदर में सपने सजाओ कि मुझे इतने percentage लाना है अपने मावाप का नाम रूसन करना है ये आप गरीब घर से हो तो मुझे कुछ दिखाना है ठीक है या आप किसी भी परिवार से हो अपने मावाप की एज़त को हुचा करना है तो ऐसा कुछ अपने अंदर गोल लाओ, statement बनाओ, है ना अपने अंदर होसला जगाओ, अपने अंदर छेतना को बाहर लाओ, ठीक है और अपना target बना लो अभी से अंदर से खून खोलना चाहिए कि मुझे 90 प्लस होना चाहिए हमेशा यदि आपको ये target भूल जाता है तो सोते बक्त हमेशा याद कर लो कि मैं 90% की target रखा हूँ, इसके साबसे मुझे पढ़ाई करना है या कि आप एक कागच पे लगा करके सीधा चिपकालो जहां पे सोते हो, मुझे 90% लाना है जब हर बक्त यदि आप 90 देखोगे न तो उसके हिसाब से आप पढ़ाई करना सुरू कर दोगे तो सबसे पहला जो आपका target point होता है वो 90% जितना भी आप लाना चाहते हैं उसका target बना ले यदि आप कम target बनाएंगे तो definite कम होगा इसलिए आप पहला जो point है student की target बना है ठीक है अब दूसरा जो target है आपका वो पढ़ने का सही समय पढ़ने का सही समय क्या होना चाहिए तो सुबह और साम मतलब morning time और evening time पर अच्छे से पढ़ाई करना चाहिए कई बच्चे लेट उठते हैं 7 बज़े उठते हैं 8 बज़े उठते हैं 9 बज़े उठते हैं ऐसे में पढ़ाई नहीं हो पाता मेरे भाई जिनके मन में 90% target होता है न हमेसा सुबह 4 बज़े उठता है सुबह 4 बज़े उठें और सुना है तो 10 बज़े आप साम को सुझाएं और 4 बज़े उठें चार बज़े उठकर के भी यदि 10 से 15 मिनटा आप फ्रेसों ब्रेस करें इसके बाद पढ़ने बैठ जाएं क्योंकि सुबह का बक्त बिल्कुल सांत माहल होता और जो भी पढ़ते हैं तो आपके स पा रहे ना तो आप फिर कोई मतलब करने है कि एक दिन आप 15 घंटे पढ़ लिए लेकिन तीन दिन लगातार आप बिल्कुल सोने लग गए तो फिर आपका पढ़ने का कोई मतलब नहीं है चाहे तीन घंटे या पांच घंटे पढ़ो लेकिन डेरी आपको पढ़ना ठीक है तो पढ़ने का सबसे उचित समय आपको सुबह है और साम के बगत ठीक है दोपार नहीं पढ़ते कोई दिक्गत नहीं लेकिन साम सुबह तीन चार चार घंटे पढ़ रहे हैं या दो दो तीन तीन भी घंटे पढ़ रहे हैं तो काफी है एदि आप सुबह साम पढ़ रहे ह ठीक है तो दूसरा इस्टेप आप समझ गयों होंगे और मैं आसा करता हूँ कि इन सब को आप फालू करेंगे तभी आपका 90% टार्गेट है न कर क्लियर हो पाएगा तीसरा आपका पॉइंट है लिखाबट पर ध्यान दें ठीक है ना लिखाबट पर ध्यान दें आपका तीसरा पॉइंट है लिखाबट पर आप लोग कोशिस करते हैं पढ़ने के लिए और सुचते हैं कि केबल पढ़कर याद हो जाए लिखना ना पढ़े ध्यान दीजेगा हमने पढ़ाई किया हमसे बस बच जाएगा यह नोट से दी नहीं बना रहता फिर लास्ट में आपको दिक्कत होती है क्योंकि लास्ट नहीं पेपर के टाइम में आपको केवल नोट ही काम में आता है इसलिए नोट से बनाए ठीक है और लिखाबट पर विसेश ध्यान दें क्योंकि पांच परसेंट जो है आपका लिखाबट माणी रखता है यह आपके अच्छी राइटिंग नहीं आ रही है तो पांच परसेंट आप मार खा जाएंगे अपने लाइब से आपका इस्टुडेंट दोस्त जो है पांच परसेंट आगे चला जाएगा जिसका राइटिंग अच्छा होगा तो आपको यह दि 90 टारगेट है आपका तो राइटिंग पर विसेश ध्यान दे मतलब लिखाबट पर विसेश ध्यान दे आटो मर्टिक आपका लिखाबट सुधर जाएगा यह दि आप जितना पढ़ते हैं उतना विसेश तोर से लिख लिया करें तो इन चीड़ों को आप विसेश तोर से ध्यान दे तो तीसरा स्टेप आपका कंप्लिट हो गया चौथा स्टेप जो है आपका सभी विसेश ध्यान दे ध्यान दे ना डेली पढ़ना है चाहे आप एक एक घंटे प्रतेग विसेश को पढ़ें लेकिन सभी विसेश को पढ पर इन्हों ने कहा भी है इसको 3-3-2 घंटे पढ़ लेते हैं हिंदी इंगलिस बहुत ही सरल है और बाद में पढ़ देंगे और बाद में वही हिंदी इंगलिस में आप लोग क्या करते हैं कम माक्स पा जाते हैं और जिससे आपका परसंटेज घड़ जाता है तो आप लोगो डेली पढने से क्या रोटीन बना रहता है तो हर सबजेक्ट को डेली पढ़ना ध्यान धीजेगा और जो भी पढ़ना है उसको बहतरे नोट्स बनाते चलना लिखते चलना है क्यों कि आप इरी नोट्स बनाएंगे तो बाद में काम आएगा अब एक और step मैं आपको 5 माश step बताता हूँ जो सबसे important step है देहां दीजेगा जितना भी आप पिछले दिनों पर पढ़ते जा रहे हैं उनको कम से कम हर दिन 10 मिनट पुराना revise करते चलना कि कल हमने क्या पढ़ा है और आज क्या पढ़ रहे हैं तो कल कम से बन रहा है कि नहीं बन रहा है तो यह चीजें भी आपको करते चलना है क्योंकि जो आप पिछले दिन एक घंटे में पढ़े होंगे उसको आज 10 मिनट में revise कर लेंगे इस प्रकार से पिछला भी important question या जो हमने पढ़ा उसका भी रिवाइज करते चलना है यह कुछ महत्मूर फैक्ट जो आपके life को बदल सकती है ध्यान दीजेगा इन सारे फैक्टों के दी आप पालन कर रहे है न तो जिन्दगी में definite आप खुसी आवास करेंगे और यहीं आपको कितना भी टार्गाट है उसे आप पापाएंगे ठीक है तो इन सारे इस्टेपों को फालो करें definite मैं कहता हूं आपके 6% आ जाएंगे ठीक है आप में जो आपको प्राबलम होगी जो उनमें मिश्टेक होगा जो गलती होगी आप स्क्रेंसार भेजना जो अभी आपको दिक्कत होगी मैं उसको साल्व करके भेजूंगा यह मैं बादा करता हूं जो नोट्स लेता है मात्र 100 रुपए में एक सब्जक्ट सबसे लोग को करूंगा आपको दिक्कत होगी तो मैं कॉल पर बात करूंगा मैं आप से बादा करता हूं यह चीज मैं आप से कह रहा हूं जो भी मेरा स्टुडेंट यदि सौर रुपए में एक सब्जक्ट लेता है तो उसे मैं पूरा समिश्य जो भी होगा अब्जक्टिन इमेरिकल सार कर दीजेगा मिलते हैं ले वीडियो में तब तक लिए जैहिन बंद मातरम